सकते हैं, तो आप जाएंगे अपनी invoice के अंदर, इसमें आप अपने item select करें, तो यह हो गया हमारा textable, और इसके इलावा मैंने, एक item इसके अंदर overrate कर लिया, तो फिर आप इसके अंदर डालेंगे अपना subtotal, subtotal जैसे आप डालेंगे इसके अंदर तो आप देखेंगे कि आपका amount जो ही, वो इसके अंदर आ जाएगा इदर, तो इसके अंदर amount डालने के बाद, आप डालेंगे अपना Synth Provincial Celtics, तो Synth Provincial Celtics, जो मैंने इसके अंदर डाल दिया, तो इसके अंदर में change करूँगा इसका, टेक्स, वो गया हमारा Provincial Celtics, हेलो फ्रेंड्स, असलाम अलेकुम, मेरा नाम है अजीम एहमत और आप देख रहे हैं accounts information, तो फ्रेंड्स, आज का मेरा टोपिक है कि के अंदर किस तरह से multiple Celtics के जो rate होते हैं वो किस तरह change कर सकते हैं, तो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में मैंने आपको यह बताया था कि किस तरह से आप Celtics involved कर सकते हैं, हमारी कोईश यह है कि हम Celtics को हम अच्छी तरह हैं समझें और कुईक बूक में apply करें, reason भी यह है कि इतनी सारी जो bookkeeping और information हम record कर रहे हैं अपनी कुईक बूक में या accounts में तो उसका सबसे बड़ा पहलू, टेक से, जो हमने government के मुखतलिफ agencies को अदा करना है, यह sell tax के नाम पर भी हो सकता है, और यह general sell tax के नाम पर भी हो सकता है, rate भी हो सकता है, यह income tax के नाम पर भी हो सकता है, यह excise duty भी हो सकती है, और government और वह सा के नाम की चीज़े हो सकती है, जो हम किसी और government agency की बहाफ पर, अपने customer या client की sales में से detect करके, यह अपने पास रखते हैं, और remate कर देते हैं, और जैसे कि मैंने discuss किया हुआ है, कि बिलकुल मुम्किन है कि आप चंद item पर अपने खास नुवियत की takes लगाएं, दूसरे type of item प एक percentage different, एक different percentage का takes लगे, item to item भी differ हो सकता है, service to service भी differ हो सकता है, province to province भी differ हो सकता है, और city to city भी differ हो सकता है, तो जैसे कि मैंने आपको पेले भी यह बताया था कि हमने क्या क्या, हमने क्या क्या है, जितने भी type of sell tags हैं, इनके rates हैं, वो हमने सारे के सारे अपने पास register कर ली हैं उसके साथ साथ अब हमें पता है कि यह सेल्स जहां हो रही है हम अपना सिस्टम उन लोगों के लिए उन यूजर्स के लिए सेट कर सकते हैं और उन्हें बता सकते हैं कि अपने इलाके में जहां भी आप इस वक्त ताइनात हैं किसी टाइप के कौन कौन से सेल्टेक्स जो हैं वो लागू होंगे और अगर आप किसी दूसरे पॉर्विंस में हैं तो दूसरे टाइप का सेल्टेक्स प्रोवेंशल सेल्टेक्स फेडल सेल्टेक्स और अगर सिटी गवर्वर्मेंट का कोई टेक्स है तो वो टेक्स तो एक वक्त में से तो common या default text होता है, जो के हमारी तमाम textable चीज़ों पर लग जाता है, और ये एक line item के तोर पर नज़र आता है, और ये उसे calculate कर लेता है, उपर दिये हुए जो text's हैं, और उनके इलावा जो text's हैं, वो हम वो हमने invoice के अंदर कहीं ना कहीं शोप कर दी हैं, और इसके लिए मैंने आ असान चीज़, जिसमें आप अपना set या group कर सकें, इन item को ये service को, जिनके उपर a type of text लागू है, वो है sub-total, और अगर इस sub-total के उपर, अगर आप text लगाएं, text लगाएंगे, तो आपको समझ में आ जाएगा, कि हम बहुत असानी से, बज़ाएं के हर item पर, एक text लगाएं, हमें उन सब चीज़ों पर, sub-total लगाकर, इन तमाम चीज़ों का आता कर सकते हैं, तो आप जाएंगे अपनी invoice के अंदर, इसमें आप अपने item select करें, तो यह हो गया हमारा text table, और इसके इलावा मैंने, एक item इसके अंदर, over rate कर लिया, यह तमाम हमारे text table item है, तो इन तमाम items के, मैं rate भी चालता हूं इसके अंदर, इसकी quantity जो है, पचास रख लें, और इसकी 800, तो इसकी आप quantity पचास रख लें, और इसके rate जो है में डालता हूं 100, तो इसकी आप quantity रख लें, तो फिर आप इसके अंदर डालेंगे अपना, subtotal, subtotal जैसे आप डालेंगे इसके अंदर तो आप देखेंगे कि आपका amount जो है, वो इसके अंदर आ जाएगा इदर, तो इसके अंदर amount डालने के बाद, आप डालेंगे अपना, synth provincial cell text, तो synth provincial cell text जो मैंने इसके अंदर डाल दिया, तो इसके अंदर मैं change करूंगा इसका, text, वो गया हमारा provincial cell text, तो फ्रेंट्स provincial cell text की जो मैंने रखा था वो था 5%, तो याद रहें, sub total वो item है, जिसका accounts पर कोई असर नहीं होता, बाकि तमाम item यह types, accounts पर असर, इसका इन तमाम चीज़ों का accounts पर असर होता है, हो सकता है inventory खटे, sales बढ़ जाए, और आपका किसी न किसी किसम का expense आउट हो जाए, लेकिन यह तमाम चीज़े, sub total पर लागू नहीं है, यह एक item type define की जाती है, लेकिन accounts पर इसका कोई असर नहीं होता, इस पर इसका direct असर नहीं पड़ता है, यह सिरिफ आपको facilitate कर रही है, तो एक वक्त में एक से जाधा item केसे डाए जाएंगे, यह मैं बताऊंगा अपनी आने वारी नई वीडियो में, तो friends यह वीडियो मेरी यहीं तक थी, अगर आपको इस वीडियो के वारे से और कोई जान करनी चाहिए हो तो आप मुस्से कमेंस में लाज़न पूशें, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आये तो आप मेरी वीडियो के लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करने ना भूले, तो friends मिलते हैं आपने नई जा आपकोशन करें प fluorो ओीजियो आपको मुस्से कमें जापको नई प्सलाइब कर दाताबी तो आपको मेरी वीडियो से जापको मुस्ने करें शrating करें जान करें करें हो उर्शेर को अ बहु करें हो。